जिला सोलन की निर्मल ग्राम पंचायद नौनी में बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का संदेश दिया गया बाल विकास परियोजना के तहट आयोजित इस कारेक्रम में जहां नई जन्मी बच्चियों को सम्मानित किया गया बही पंचायद की उन बेटियों को भी सम्मानित कि जिला सोलंग के निर्मल ग्राम पंचायत नोणी में बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का संदेश दिया गया। जिला सोलंग के निर्मल ग्राम पंचायत नोणी में बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ पर एक कारेकरम का आयोजन किया गया। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ संदेश पर चितरकला प्रत्यकिता का भी आयोजन किया गया। आज यहाँ पर नोणी पंचायत पे हमने बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ बाल विकास परियोजना के तहत कैम पर रखा गया। जिसका मुख्य उदेश यह बेटियों को समानित करना चाहे वो छोटी बेटी हो चाहे वो बड़ी बेटी हो या किसी भी बेटी ने अगर अपने कारेशेतर में या किसी भी अपने पंचायत में कोई अच्छा कारे किया है। उसको समानित करना ये हमारा आज का मुख्य उदेश ये था हमने आज जिसके घर में चोटी ननी बच्चियां लाई है पैदा हुई है तो हंने समानित किया गया। जिला परशाशन सोलन की तरफ से हम लोगों ने यहां पर बधाई संदेश भी दिया गया और जो छोटी बची थी उसके माता को और पूरे परशाशन ने उनको हारदिक बधाई दी है बधाई हो सबको ननी बिटिया आई है जन्नत की सारी खुशिया घर में वो लाई है यह हम हमारे यहां पर जिसमें भी अच्छा कारे किया है वो चाहिए वो किसी ने पीएजडी की है या कोई हेल्थ में या कोई हमारे होस्पिटल में किसी भी विवाग में कारे रत है और जिसने अपनी एजुकेशन में भी अच्छे मार्क्स लिया है उनको भी समानित किया गया है मैं नौनी पंचायत से हूँ और यहाँ पर ये बेटी बचाओ, बेटी पढ़ाओ के बारे में मतलब कारेकरम होते रहते हैं और आज मुझे खुशी है कि मेरी बेटी को सम्मानित किया गया जो मतलब पीएजडी कर रही है इससे मुझे अच्छा लगता है कि बेटी के बारे में इतना सोचा जाता है, बेटी के बारे में इतना कर रहे हैं तो मुझे बहुत खुशी हुई कि मतलब बेटी के लिए इतना सोच रहे हैं, इस तरह के कारेकरम चलते रहने चीए मैं आंगनबाडी वाले कारेकरताओं का बहुत धन्यवाद करती हूँ जिने मुझे समानित किया है आठ मार्च को भी मुझे समानित किया गया था इस बार अब भी मुझे आज भी समानित किया गया मुझे बहुत खुसी हो रही है मुझे बहुत अच्छा लग रहा है कि मुझ इसों को बहुत अच्छी लगती है इसलिए मुझे समानेति किया जाता है इससे मुझे और हिम्मत मिलती है वक्तो चल एक छोटे से ब्रेक का ये मिलते हैं ब्रेक के बाद